हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि php में if else statement क्या होती है, इसके बारे में सीखेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे if else statement इसकी डेफिनेशन जानेंगे। तो इसकी डेफिनेशन है, अगर if की कंडीशन ट्रू होती है तो if का statement एग्जीक्यूट होता है, अगर कंडीशन फॉल्स होता है तो else का statement एग्जीक्यूट होता है। तो ये if else statement की डेफिनेशन है। इसके बाद हम if else statement का सिंटैक्स जानेंगे। यहाँ पे सबसे पहले दिया गया है if condition, इसके बाद करली ब्रेसेस ओपन, इसके बाद code to be executed if condition is true. यह हमारी फर्स्ट statement है। करली ब्रेसेस इसके बाद क्लोज करनी है। इसके बाद यहाँ पे लिखना है else, इसके बाद करली ब्रेसेस ओपन। दूसरी statement है, अगर ऐसा ट्रू नहीं होता है तो यहाँ पे सेकंड यहाँ पे statement है code to be executed if condition is false. तो यहाँ पे अगर कंडीशन फॉल्स है तो ये statement एग्जीक्यूट करेगी। इसके बाद यहाँ पे करली ब्रेसेस को क्लोज करना है। तो ये if else statement का सिंटैक्स है। इसके बाद ये if else statement का सिंटैक्स है। यहाँ पे दिया गया है if, if यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है कंडीशन, अगर कंडीशन यहाँ पे ट्रू होती है, ये कंडीशन ट्रू होती है तो statement फर्स्ट यहाँ पे एग्जीक्यूट करेगी। अगर यहाँ पे कंडीशन फॉल्स होती है तो statement सेकंड यहाँ पे एग्जीक्यूट करेगी। अब if else statement को प्रोग्राम के जरिए समझेंगे। तो यहाँ पे एक प्रोग्राम है, write a program in PHP to check whether a number is even और odd. तो यहाँ पे ये php का प्रोग्राम लिखा हुआ है। यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है डॉक टाइप HTML, इसके बाद यहाँ पे HTML, उसके बाद यहाँ पे बॉडी लिखा हुआ है, उसके बाद यहाँ पे हेडिंग यहाँ पे हमने स्टार्ट किया हुआ है एच वन, इसके बाद यहाँ पे php को स्टार्ट किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे वेरिएबल लिया हुआ है x is equal to twenty six, इसके बाद यहाँ पे if, इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है variable x modules two equal to zero यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके बाद करली ब्रेसेस ओपन, यहाँ पे ये statement फर्स्ट है इको इवन नंबर, इसके बाद ये करली ब्रेसेस को क्लोज किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे else लगाया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे करली ब्रेसेस ओपन की हुई है, इसके बाद यहाँ पे सेकंड statement लिखी हुई है इको odd नंबर, इसके बाद करली ब्रेसेस को क्लोज किया हुआ है, इसके बाद php को क्लोज किया हुआ है, एच वन को क्लोज किया हुआ है, बॉडी को क्लोज किया हुआ है और यहाँ पे लास्ट में HTML को क्लोज किया हुआ है। तो ये हमने php का प्रोग्राम लिखा हुआ है। इसके बाद हमने इसको सेव किया, तो सेव हमने डबल ए नेम से सेव किया हुआ है। इसके बाद हम वैल्यूज़ को भर के यहाँ पे चेक करेंगे कि ये वैल्यू इवन नंबर है या वैल्यू odd नंबर है। यहाँ पे इसको मिनिमाइज़ करेंगे, ये मिनिमाइज़ किया। इसके बाद बाम सर्वर इसको यहाँ पे ओपन करेंगे, ये बाम सर्वर यहाँ पे ओपन हो रहा है।
ये बाम सर्वर यहाँ पे टास्क बार में ये ओपन हो गया है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ पे लोकल होस्ट यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे लोकल होस्ट लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश ये लगाएंगे। इसके बाद फोल्डर नेम ये लिखेंगे जहाँ पे हमने फाइल को सेव किया हुआ है। तो फोल्डर नेम है प्रोजेक्ट, ये प्रोजेक्ट लिखा। इसके बाद फिर फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद हमने फाइल को किस नेम से सेव किया हुआ है, फाइल का नेम दिया हुआ है हमने डबल ए, ये डबल ए लिखा। इसके बाद डॉट पी एच पी, ये पी एच पी लिखा। एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पे ये देखो एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ गया इवन नंबर। तो ये देखो यहाँ पे इवन नंबर शो कर रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे variable x is equal to twenty six, ये ट्वेंटी सिक्स जो है ये इवन नंबर है, तो यहाँ पे ये इवन नंबर आ गया। अगर हम यहाँ पे इवन नंबर की जगह odd नंबर लिखेंगे तो यहाँ पे ये odd नंबर आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे इवन नंबर लिखा हुआ ट्वेंटी सिक्स, यहाँ पे हम करेंगे ट्वेंटी सेवन, ये ट्वेंटी सेवन किया। ट्वेंटी सेवन करने के बाद हम यहाँ पे फाइल पे जाएंगे और इसको सेव कर देंगे। ये सेव कर दी। सेव करने के बाद जब हम यहाँ पे रिफ़्रेश करेंगे तो यहाँ पे odd नंबर आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे रिफ़्रेश किया तो यहाँ पे ये odd नंबर आ गया। तो इस वीडियो में हमने if else statement PHP में कैसे काम करती है इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।